ओम नमः शिवाय। मित्रों, जिनकी शादी नहीं हो रही है और शादी में विघ्न आ रहे हैं, जो कन्या सिंगल है, अविवाहित है, उनको हरतालिका तीज का व्रत करना चाहिए। हरतालिका तीज का व्रत 30 August को मनाया जाएगा। इस दिन जो कन्या शादी करना चाहती है, शादी के योग्य हो गई है लेकिन उनकी शादी नहीं हो पा रही है, उसमें विघ्न आ रहे हैं, उन सभी को ये व्रत करना चाहिए, तभी उनकी मनोकामना पूर्ण होगी। जो स्त्री ये व्रत करेगी उनकी मनोकामना बहुत ही जल्दी पूर्ण होगी। शास्त्रों की बात करें तो उसमें कहा गया है कि माता पार्वती ने भी शिव जी को पाने के लिए ये व्रत किया था। अगर जो कन्या कुंवारी है और उनकी शादी नहीं हो रही है, उसमें विघ्न आ रहे हैं, अगर वो भी सच्चे भाव से ये व्रत करेगी तो उनकी भी मनोकामना पूर्ण होगी और जल्दी भी जल्दी ही उनको भी अच्छा वर प्राप्त होगा, उनका लव मिल जाएगा। तो आपको ये व्रत पूरी श्रद्धा और निष्ठा से 30 August के दिन करना है। 30 August के दिन शाम के समय आपको माता पार्वती, शिव भगवान और गणेश जी की पूजा करनी है और उनसे कामना करनी है कि जल्दी से आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाए और आपको आपका प्यार मिल जाए, आपको अपनी सारी रुकावटें दूर हो और आपकी शादी जल्दी से हो जाए और बहुत ही अच्छे इंसान से हो जाए, ऐसी आपको कामना करनी है। और हाँ, व्रत के मुताबिक इसका नियम होता है कि रात के समय सोना नहीं है। इसी वजह से आपको ये बात का ख्याल रखना है कि आपको आज के दिन जो लोग ये व्रत करते हैं उनको रात के समय नहीं सोना है। आपको भगवान शिव जी को याद करना है, भगवान के भजन करने हैं और रात को जगना है और सुबह आपको माता पार्वती को श्रृंगार का सामान चढ़ाना है और ऐसे आपको अपना व्रत पूरा करना है। अगर आप ये व्रत करोगे तो जो कन्या जिसकी शादी में बाधाएं आ रही है उनको वर प्राप्ति हो सकेगी और सारी बाधाएं दूर हो जाएगी और जल्दी से उनकी शादी भी हो जाएगी।